Hello दोस्तों, welcome back to our channel. My name is sonam chauhan। तो आज की हमारी क्लास का टॉपिक है स्टेजेस ऑफ ConstitutionalDevelopment, यानी कि संवैधानिक विकास के चरण। तो हम सब जानते हैं भारत का जो संविधान है वो एक दिन में या किसी एक प्रोसेस से तो बिल्कुल भी नहीं बना होगा, उसमें बहुत सारे ऐसे स्टेजेस आए होंगे। आ, लेकिन उससे पहले कुछ एक्ट पढ़ना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because of उनसे ही देखो जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, अब उसमें से ऐसे तो नहीं है कि किसी एक ही कंट्री से हमने चीज़ें अडॉप्ट कर ली हों या फिर एक ही जगह से हमारी कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बन गई हो तो वहाँ से हमने चीज़ें उठाई और अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हुआ होगा, है ना। तो उसके लिए कुछ चरण होते हैं, कुछ स्टेजेस होते हैं जिनमें हम कुछ अधिनियम पढ़ेंगे, जिससे आपको थोड़ा सा मतलब क्या कम्प्लीटली आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से भारत का संविधान बना, ठीक है। कि हर एक एक्ट में कुछ इम्पोर्टेंट फैक्टर्स उसमें जोड़े गए अबाउट इंडियन इंडियन सिटीजन्स के लिए, भारतीय नागरिकों के लिए या भारत के लिए, ठीक है। उसमें ब्रिटिशर्स का कितना ज़्यादा कंट्रीब्यूशन था वो भी हम इसमें पढ़ेंगे। और तो आगे बढ़ने से पहले फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार चैनल पर आए हैं तो please do subscribe and bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। तो चलिए अब क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए, संविधान जीवन का वो मार्ग है जिसके जिसे राज्य अपने लिए अपनाता है, और संविधान किसी भी देश की जो पॉलिटिकल सिस्टम होता है उसका एक स्ट्रक्चर्स होता है, उसका एक आधारभूत ढांचा होता है, उसकी नींव होती है, ठीक है। कि कोई भी देश बिना कॉन्स्टिट्यूशन के अपने आप को सिस्टमेटिक तरीके से आगे नहीं बढ़ा सकता। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कॉन्स्टिट्यूशन हर एक कंट्री के लिए, ठीक है। तो भारत के लिए भी एक अलग ही महत्व है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। आज अगर हम सुपीरियर की बात करें तो भारत में सबसे ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें बात करेंगे हम Indian Government Act 1858 का। देखिए, इसमें बहुत सारे एक्ट हैं, 1858 से लेकर 1947 तक, जब तक भारत देश आज़ाद हुआ था तब तक के बहुत सारे ऐसे एक्ट हैं, 1919, 1909, जो कि आपने सुने भी होंगे, है ना। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अगर, अगर आपके पास एस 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 टी रही होगी या कभी कभी ना कभी आपने कहीं ना कहीं देखो ये तो सुने होंगे कि 1909 का अधिनियम है या 1919 का अधिनियम है, ठीक है। मॉडर्न हिस्ट्री से रिलेट करते हैं। तो इनसे हमें पढ़ने से ये मिलता है कि इसके क्या-क्या फैक्टर्स थे, इसमें क्या-क्या चीज़ें थी जो भारत के लिए इम्पोर्टेंट थी, है ना, भारत के संविधान के लिए इम्पोर्टेंट थी, जो आगे बनने जा रहा था, ठीक है। और एक चीज़ आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट ये है कि एग्ज़ाम के टाइम में हम टॉप 10 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मतलब एज ए नोट्स आपको प्रोवाइड कराएंगे, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे। कि देखो जो क्लासेस है वो अपनी जगह है, लेकिन एग्जाम टाइम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जो नोट्स होते हैं वो 10 ऐसे क्वेश्चन हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में हम प्रोवाइड कराएंगे। उसकी हमारी प्रिपरेशन चल रही है, वो आपके एग्जाम तक कंप्लीट हो जाएगी। तो लगभग आपको वही नवंबर के स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग तक तो वो कम्प्लीटली हम आपको वो प्रोवाइड करा देंगे। वो आपको कैसे करना है वो हम आने वाले टाइम में बताएंगे। इसके लिए कह रहे हैं कि सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, और ताकि जो भी अपडेट है ना वो आप तक पहुंचती रहे और जो भी आपके फ्रेंड सर्कल है उनमें ये वीडियो शेयर कर दो, ठीक है। तो चलिए और अब एक्चुअल में देखते हैं कि Indian Government Act 1858 का क्या प्रावधान था, क्या उसके एस्पेक्ट्स थे। तो उसमें कुछ उपबंध हैं, जैसे सबसे पहला है कि भारत का शासन ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंपा गया। The rule of Indian was handed over the over to the British crown. तो अधिनियम के द्वारा कंपनी के भारतीय प्रदेशों का जो शासन था, उनका जो राजस्व था वो ब्रिटिश सम्राट को सौंप दिया गया और उसे भारतीय रियासतों, जितनी भी भारतीय जो रियासत थी, हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर, जो हम पिछले लेक्चर में भी डिस्कस कर चुके हैं, उन पर अपना प्रभुत्व बनाए रखने और उनमें टैक्स लगाने, है ना, इस तरह के जो अधिकार थी, जो अथॉरिटी थी, वो भी सम्राट को दे दी गई, यानी कि ब्रिटिश क्राउन को दे दी गई। तो पहला तो इस अधिनियम में यही था कि 1858 के जो भारत गवर्नमेंट अधिनियम, देखो भारत के नाम से गवर्नमेंट एक्ट बन रहे हैं, लेकिन इसमें फ़ायदा क्या हो रहा है, ब्रिटिशर्स का हो रहा है। आप पहले पॉइंट से इसमें क्लियर आउट कर सकते हैं इसको कि भारत का जो शासन था वो ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंपा गया। अब ऐसा नहीं है कि इसकी आलोचना नहीं होगी, डेफिनेटली इसकी आलोचना हुई होगी, क्योंकि जब हम अपने भारत की बात करते हैं और जब वहाँ के जो भी लीडर्स थे वो जब चाहते थे कि एक ऐसा एक्ट बने ताकि वो हमारे खुद के हित के लिए हो, हमारे भारतीयों के हित के लिए, हमारे भारत के हित के लिए हो, और वहाँ पर कम्प्लीटली रूप से कोई अथॉरिटी जो अथोराइज्ड है वो किसी और का है, तो थोड़ा सा मतलब देखो प्रॉब्लम तो होती होती है, कॉन्फ्लिक्ट का तो विषय ये है ही। दूसरा पॉइंट है कि भारत मंत्री के पद की व्यवस्था, यानी कि arrangement for the post of ministers of India. तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर का अंत कर दिया गया। ये पहले एक स्टार्ट कर दिए गए थे अलग अलग तरीके से, तो वहां पर अरेंजमेंट किया गया मिनिस्टर ऑफ इंडिया का, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है कि भारत मंत्री की शक्तियां, कि power of minister of India. अब भारत मंत्री को अपनी काउंसिल के डिसीजन को रद्द करने का अधिकार प्राप्त था कि वो अपने जो परिषद है उनको वो डिनाई कर सकता है, वो रद्द कर सकता है, पोस्टपोन कर सकता है। लेकिन भारतीय राजस्व के जो अनुदान हैं, ठीक है, जो भी मतलब पैसे से जुड़ी हुई जो से जुड़ी हुई जो भी एस्पेक्ट्स हैं, जो भी उनकी पॉलिसीज़ है या विनियोग संपत्ति के बेचने या बंधक रखने संबंधी जो भी कार्य हैं वो परिषद की सम्मति से कार्य करना इसमें आवश्यक है, यानी कि जो भी काउंसिल है, ठीक है भाई, काउंसिल से ही पूछताछ करके ही वो उन्हें रद्द कर सकता है या आगे बढ़ाने के लिए उनको बोल सकता है, ठीक है। पांचवा पॉइंट इसके अधिनियम के अंतर्गत क्या था कि भारत परिषद की कार्यप्रणाली, यानी कि फंक्शनिंग ऑफ इंडियन काउंसिल, यानी कि इंडिया काउंसिल। तो परिषद की बैठक सप्ताह में यानी कि वीकली कम से कम एक बार होना ज़रूरी थी और इसकी जो गणपूर्ति थी यानी कि जो उसका कोरम था वो पांच सदस्यों की थी। कोरम क्या होता है, देखिए जब कोई भी सभा होती है तो उसमें मैक्सिमम, भाई मैक्सिमम ना हो लेकिन मिनिमम इतने मेंबर होने चाहिए ताकि सभा चल सके, है ना। कोरम का मतलब होता है टोटल मेंबर का जो उस ऑर्गेनाइजेशन में टोटल मेंबर हैं, परिषद में टोटल मेंबर हैं, उनका एक बटा दस जितना भी टोटल करके आता है, जितने निकल करके आता है, वो उसका गणपूर्ति होती है। तो पाँच सदस्य होने ज़रूरी थे, ठीक है। तो नॉर्मली भारत को भेजे जाने वाले सभी जो लेटर्स थे उनकी सूचना इस परिषद को दी जाती थी। यानी कि ये एक ऐसी परिषद बनाई थी कि इस ब्रिटिश क्राउन जब भी कोई लेटर भारत के लिए भेजता था किसी भी आधार पर, किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है, वो इस परिषद को सूचित किया जाता था, इस परिषद को दी जाती थी जो भारत परिषद थी, ठीक है, जो इंडियन काउंसिल थी। लेकिन भारत मंत्री को गवर्नर जनरल के पास गुप्त पत्र भेजने या वहाँ से गुप्त पत्र जो सीक्रेट लेटर है उनको प्राप्त करने का अधिकार दिया गया था। तो भारत मंत्री एक ऐसी पोस्ट थी जो नॉर्मली बहुत ही सीक्रेट रूप से वो लेटर पोस्ट कर सकता था ब्रिटिश क्राउन को, और वहाँ से जो सीक्रेट लेटर थे वो उसे अचीव कर सकता था, ठीक है। ये उसको मतलब एक तरीके से उसकी फंक्शनिंग थी, ये कहें कि उसके पास ही अथॉरिटी थी। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसमें कि भारत मंत्री को भारत परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। India Indian ministers was a made the chairman of the council of India, यानी कि परिषद जो काउंसिल थी उनके मेंबर्स के लिए भारत मंत्री के आदेशानुसार यानी कि उसके ऑर्डर के अनुसार कार्य करना अनिवार्य किया गया। भारत मंत्री एक ऐसे पद बना दिया गया जैसे आज के समय में हमारे पीएम है, उस समय पे ब्रिटिश क्राउन के थ्रू भारत के लिए एक भारत मंत्री की व्यवस्था कर दी गई थी। लेकिन ये कहे कि वो कहीं ना कहीं ब्रिटिश के अकॉर्डिंग ही वो काम कर रहे थे, भाई वहाँ से जो लेटर आता था वो उसको अचीव करते थे, सीक्रेट रूप से बस भेज देते थे कोई भी लेटर अगर सीक्रेटली उनको भेज रहा है, ठीक है, गुप्त रूप से भेजना है तो करते। और इसके अलावा जो काउंसिल के मेंबर थे उनके लिए भी भारत मंत्री जो था, मतलब एक पोस्ट थी भारत मंत्री, ठीक है, उनके आदेशानुसार ही उनको करना मतलब कंपलसरी था। हर आदेश पत्र पर, हर एक ऑर्डर लेटर पर भारत मंत्री के सिग्नेचर होने बहुत ज़्यादा जरूरी थे और उसके निर्णय निर्णयात्मक मत देने का भी अधिकार उसको दिया गया था। यानी कि वो डिसीजन, मतलब कोई भी ऐसा डिस्कशन हो रहा है तो वो वो लास्ट में अपना डिसीजन दे करके उसको कंप्लीट कर सकता था, उसको वो अधिकार था। नेक्स्ट पॉइंट आता है सपरिषद भारत मंत्री एक संयुक्त निकाय, यानी कि council of ministers of Indian a joint India a joint body. तो सपरिषद भारत मंत्री को एक संयुक्त निकाय बना दिया गया जो भारत अथवा इंग्लैंड में अभियोग का वादी तथा प्रतिवादी हो सकता था। यानी कि कोई भी आ, बात होती है तो वो भारत के पक्ष में कोई बात कह सकता, मतलब भारत को लेकर के कोई, मतलब अपने भारत को लेकर के अगर वहाँ पे इंग्लैंड में कोई बात कहनी है तो वो कह कह सकता था। तो वाद प्रतिवाद वो ही था, है ना, डिबेट भी वो ही कर सकता था। तो हर चरी हर तरीके से वो सिर्फ एक ही व्यक्ति उन्होंने वहाँ पर ऐसा रख, रखा था जिसको भारत मंत्री पद पर नियुक्त किया गया और वो भारत मंत्री था बेसिकली, ठीक है। तो ये सब कार्य वो करता था, ठीक। तो Indian Government Act eighty fifty eight में कुल मिलाकर के इतनी सारी बात हुई थी। इसके अलावा एक और पॉइंट बचता है नियुक्त यानी कि अपॉइंटमेंट। इस अधिनियम के थ्रू एक डिसीजन, मतलब ये डिसाइड किया गया कि भविष्य में यानी कि फ्यूचर में गवर्नर जनरल परिषद के विधि सदस्य यानी कि जो लॉ के मेंबर होते हैं, जो लॉ क्रिएट करते हैं, उनके जो मेंबर हैं, प्रांतों के गवर्नर यानी कि जो स्टेट है ना, जैसे यूपी, एमपी, ये स्टेट, उनको प्रांत बोलते हैं, तो प्रांतों के गवर्नर और महाधिवक्ता यानी कि जिनको लॉ की बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है वो महाधिवक्ता होते हैं, उनकी नियुक्ति राजसत्ता द्वारा की जाएगी। और परिषदों के जो सदस्य होते हैं, जो मेंबर्स ऑफ काउंसिल होते हैं, उनका चुनाव, उनका, उनको इलेक्ट करना नॉर्मली सपरिषद भारत मंत्री द्वारा किया जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ तरीके थे। तो ये सारे पॉइंट थे जो एक्सप्लेन करते हैं कि Indian Government Act 1858 में क्या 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 उपबंध थे। ठीक है, I hope ये लेक्चर आपको क्लियर आउट हो चुका होगा, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या Telegram पर चैट ऑन Political Science का आ, हमारा एक चैनल है, वहाँ पर आप अपने क्वेश्चन पुटअप कर सकते हैं। तो ये तो शुरुआत थी पहले स्टेज की। इसके बाद हम वन बाय वन करके सारे अधिनियम पढ़ेंगे, जैसे 1861 का अधिनियम और 1909 का अधिनियम, 1919 का अधिनियम। तो इसके साथ साथ ही जो भारत के लिए जो हित में जो कार्य थे ना, वो कुछ हद तक तो उनकी आलोचना हुई, उनको बस जैसे एक एक्ट में उसको इंक्लूड किया तो अगले एक्ट में उसको हटा दिया गया। ठीक है, ये इंडियन ConstitutionalDevelopment के सारे स्टेजेस थे जो हम आने वाले और लेक्चर्स में इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please do subscribe and bell icon को प्रेस कर लेना। आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेटेड फील कराता है, हमें एक इंस्पिरेशन मिलती है ताकि हम बेहतर से बेहतर अपना जो काम है, अपना जो मटेरियल है वो आप तक पहुंचा सकें। मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।